Chandigarh में आम आदमी पार्टी के द्वारा कुछ मूलभूत सुविधाओं की बात की गई थी। जब इलेक्शन का समय था तब गारंटियां Chandigarh में भी दी गई थी। बहरहाल आम आदमी पार्टी यहां पर आ नहीं पाई, पर उस गारंटी में एक चीज़ ये भी थी कि पार्किंग जो थी वो फ्री की जाएगी। हाल ही में Chandigarh की पार्किंग में एक घोटाला देखने को मिला, जिसके बाद जब हाउस की मीटिंग हुई तो वहां पर पार्किंग को फ्री करने की बात कही गई, पर वहीं पर आम आदमी पार्टी के जो पार्षद थे वो इसके विरोध में उतर आए। पर बाद में किसी भी तरह इसको जो है वो जस्टिफाई किया जाने लगा और बार बार डिमांड की जा रही है आम आदमी पार्टी की तरफ से कि पार्किंग जो है वो फ्री की जाए। इसको लेकर के एक पत्र जो है आज लिखा गया है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए आम आदमी पार्टी Chandigarh से सीनियर नेता Pram Garg हैं, उनसे जानेंगे। गर्ग साहब, आपसे जानना चाहेंगे इसको किस तरह से जस्टिफाई करेंगे कि गारंटी में आप Free Parking की डिमांड करते हैं, पर जब हाउस में बात आती है पार्किंग फ्री करने की तब आप ही के जो पार्षद हैं पार्टी के वो उसको मना कर देते हैं।
ऐसा है कि हमारी जो Free Parking की मांग है वो है और रहेगी। हम Free Parking जो है परमानेंट Free Parking करने, तो ये जो एजेंडा आया था ये सिर्फ एक या डेढ़ महीने के लिए Free Parking करने के आया था और उसमें सिर्फ ये था कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जो भी पार्किंग चला रही है उसमें इनको लॉस हो रहा है, तो इसलिए वो कह रहे थे कि लॉस लेने के बजाय हम फ्री कर दें। तो हम ये चाहते हैं कि एक महीने दो महीने के लिए नहीं, आप पार्किंग जो है परमानेंटली फ्री कर दो। ये जो टेंडरिंग प्रोसेस है इसको रोकने के लिए हम तो बात करेंगे, टेंडरिंग होनी ही नहीं चाहिए। और पार्किंग जो है वो सारी जितनी मार्केट एसोसिएशन हैं या आर डब्ल्यू है उनको दे दी जाए। जैसे बाईस सेक्टर की हमारी पार्किंग है तो बाईस सेक्टर की इतनी बड़ी मार्केट है तो जो भी मार्केट एसोसिएशन है उसको दे दी। अगर वो रिफ्यूज करते हैं उसका तो उसका कोई वे आउट और भी निकल सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या है अभी तक जितने हमने देखा ठेकेदार करते हैं वो क्या करते हैं, एक एंट्री पे एक एग्जिट पे एक एक बंदर लगा देते हैं। अंदर जो पार्किंग आप, आप हमारे ऑफिस के नीचे आकर भी आपने देखोगे कितनी हैफेड पार्किंग होती है। अंदर कोई, कोई भी कंपनी आ जाए, आज तक हम इतने सालों से देख रहे हैं, किसी कंपनी ने कभी भी पार्किंग को स्मूथ कराने के लिए कोई एफर्ट नहीं किया। सिर्फ उनके दो बंदे पैसे इकट्ठे करने के लिए लग रहे थे। उसमें क्या होता है दूसरा कि लोगों से झगड़ा होता है। अब किसी को चौदह रुपये नहीं है खुले, बीस रुपये हैं, या कोई नहीं देना चाहता तो उससे झगड़े होता है। मेरा ये मानना है, देखो आप जब कार हम खरीदते हैं, कार में भी अब रोड टैक्स देते हैं पंद्रह साल का इकट्ठा, पेट्रोल लेते हैं उसमें फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा टैक्स जाता है, डीजल में भी जाता है। तो अगर आप पार्किंग के दस या बारह रुपए के लालच में क्यों पड़ते हो? कितना आप, आप बताइए कितना आता होगा साल में? दस करोड़ रुपए आ जाता है एमसी को, उसमें से वो पार्किंग कॉन्ट्रैक्टर लेके भाग जाते हैं। तो दस करोड़ के लिए आप एक लाख तो यहाँ पे व्हीकल जो होंगे ना Chandigarh में, तो एक लाख व्हीकल ओनर को आप कितना परेशान करते हो, कितना हराश होते हैं।
मैं हमेशा कहता हूँ कॉस्ट बेनिफिट रेशियो देखनी चाहिए हर एक चीज़। आप दस करोड़ के लिए इतने लोगों को परेशान करते हो, इतना नाम बदनाम, सारे इंडिया में आपका नाम बदनाम हो रहा है, तो उससे बेटर है कि इसको फ्री कर दो, बल्कि या तो वैलेट पार्किंग की तरह हो ना कि जी ठीक है मैं गाड़ी की चाबी पकड़ा दूं, जैसे आप होटलों में देखते हो ना, चाबी पकड़ा दूँ ठीक है, उस वक्त मेरे को दस बीस रुपये देते हो, अच्छा लगता है कि मेरी गाड़ी वो अपने आप पार्क करेगा, जब मैं बाहर निकलूँ मेरे को दे देगा, या तो इतना स्टैंडर्ड हाई कर दें फिर तो अच्छा भी लगे। अब वही जो थर्ड क्लास पार्किंग का सिस्टम है वो रखते हुए आप पैसे लेते हो। ये दूसरा ये है कि अगर आपने पार्किंग बनाई हो, जैसे कोई मल्टी लेवल पार्किंग आपने बनाई हो, उस पर पैसे लेके भी अच्छे लगते हो। जैसे आप सतारह सेक्टर में है एक आपने बनाई है पार्किंग, तो वहाँ पे पैसे लो, लेकिन रोड पे पार्किंग करने के पैसे आप काहे के लेते हो? तो मेरा ये मेरी ये मांग है कि ये इसको पार्किंग को फ्री कर दे। हाँ, आपको अगर इनकम की करनी है, आप जो यूनिपोल लगा सकते हैं पार्किंग में, उसके ऊपर एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं, किसी कंपनी को दे दीजिए और कंपनी अपनी एडवर्टाइजमेंट से अपना पैसा कमा ले और काम चला ले, कोई दिक्कत नहीं है।
Chandigarh की अगर बात की जाए तो यहाँ पर माना जाता है जितनी यहाँ की पॉपुलेशन है उतनी ही व्हीकल हैं, पर हेड यहाँ पर एक गाड़ी और एक टू व्हीकल जो है वो यहाँ पर रहता है।
बिल्कुल
फिर इसको किस तरह से देखते हैं, एक जरिया है आमदनी का ये एमसी के लिए?
नहीं, मैं वही कह रहा हूँ। देखिए, इससे एवरेज जो है कॉरपोरेशन को दस करोड़ से ज़्यादा नहीं आता होगा सारी पार्किंगों से। दस करोड़ म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का जबकि हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ करोड़ का बजट है, उसमें दस करोड़ एक इज़ ए पीनट। आप पेपर लगाने, पेपर पे ही आप थोड़ी सी सेविंग करने लगे, दस करोड़ पे आपका बच जाएगा, जो कि एक बड़ा बहुत बड़ा धांधली चल रही है। रोड की रीकारपेटिंग में साठ सत्तर करोड़ पे वेस्ट करते हो, कहीं पे भी आप सेविंग दस करोड़ की सेविंग करना कॉर्पोरेशन के लिए बहुत बड़ी बात नहीं है। तो उसके लिए आप आपने जैसे अभी कहा हर एक के पास गाड़ी है, तो इट मीन कि हर एक बंदा परेशान होता है Chandigarh में, तो उसको परेशान क्यों करते हो? लोग अगर चाहते हैं पार्किंग के पैसे देना तब तो बात है, लोग दे, देना चाहते नहीं ना। और दूसरा क्या है, आप आपने देखो सतारह सेक्टर में कई सेक्टरों में अंडरग्राउंड पार्किंग कितना सालों से बनाई है, वो सारी की सारी बिल्कुल भूत बंगले बने पड़े हैं, उसके अंदर कोई किसी ने जाके भी नहीं देखा होगा पिछले बीस साल में। तो उनको पार्किंग को ठीक कराएं, वो तो करते नहीं, जो करने वाला काम वो तो करते नहीं। आप लोगों को परेशान करने पे लगे, लोग लड़ते हैं यहाँ पे, मैं देखता हूँ ये एंट्री पे रोज दो चार लोगों का झगड़ा होता है।
बिल्कुल गर्ग साहब, इसमें एक चीज़ और देखी गई कि जब इस मुद्दे को सदन में उठाया गया था तो दमनप्रीत जो एलओपी भी हैं वहाँ पे, उनकी तरफ से बोला गया कि रोजगार जो है वो जो लोगों का है वो ख़त्म हो जाएगा, तो अगर टेंडर नहीं लिए जाएंगे जो लोग ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट पर हैं तो फिर उनके साथ भी तो उस समय नौकरी का होगा ना।
हाँ वो हाँ वो वो देखो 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 नहीं नहीं, वो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है इसमें। मैं ये कभी नहीं कहा कि पार्किंग नहीं होगी, पार्किंग तो होगी, वो जब आरडब्ल्यू वाले या मार्केट कमेटी वाले चलेंगे वो भी तो उन्हीं लोगों को रखेंगे ना। दो या अब जैसे आपने देखा तलवार ज्वेलर के बाहर वाली पार्किंग, वो पिछले पंद्रह बीस साल से वो लोग चला रहे हैं और उन्होंने भी दो लोग रखे हुए हैं हर पार्क में, दो या चार लोग एम्प्लॉयमेंट तो फ्री मिलेगी। ये तो मैं कह रहा कि नहीं होगा, जैसे मेरे को दे दें ये, ये हमारी पार्किंग मैं संभाल लूँगा, कितना दस बीस हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये महीने का खर्चा ही तो है ना। वो एक इतनी बड़ी मार्केट है और इतने शोरूम है, उनको, उनके लिए कितनी बड़ी बात है। उनके कस्टमर ही तो उनके हैं या उनकी अपनी गाड़ियाँ होती है शोरूम वालों की, तो उसमें वैसे वो दे देंगे मंथली, कुछ भी कंट्रीब्यूट कर लेंगे, उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और एम्प्लॉयमेंट तो फिर भी मिल जाएगी ऑटोमेटिकली, एम्प्लॉयमेंट वाली बात नहीं है। वो थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो गया होगा इस चीज़ का कि इससे कोई एम्प्लॉयमेंट खत्म हो जाएगी, एम्प्लॉयमेंट वाली कोई बहुत बड़ी बात नहीं है इसमें।
जी, आपने एक पत्र भी इसको लेकर के लिखा है, किसके लिए लिखा है और क्या डिमांड की गई है?
हाँ, यही मैंने ये लिखा लेटर अपने मैडम कमिश्नर को, उनको भी यही रिक्वेस्ट किया कि आप ये पार्किंग वाला जो है ना, इस पर पैसे के लालच में मत पड़ो, इसको फ्री कर दो। आपको अगर इनकम लेनी है तो वहाँ पे एक ये पोल वगैरह लगे, कोई एडवर्टाइजमेंट वगैरह करके या कुछ और करके कर सकते हो। लेकिन इसमें मेन मेन इशू ना हरासमेंट का है, मेन इशू पैसे का नहीं है। मेरे को चौदह रुपये देते हुए निकाल लूँगा जेब से, उतनी देर तक मेरी गाड़ी स्टार्ट रहती है, पीछे लोग हॉर्न मारते रहते हैं। आप देखो कभी भी, क्योंकि दो, दो या तीन मिनट तो लगते हैं आपको, तो उतनी देर में पीछे चार गाड़ियाँ खड़ी होती है। और ये लड़के लोग जो होते हैं, कोई ना कोई, मेरी भी कम से कम पाँच सात बार झगड़ा हो गया, जब तो मैं इतना पीसफुल हूँ, फिर भी कई बार इतना टेम्पर आई तो कुछ ना कुछ बोल देते हैं, ठीक है ना। तो ये हरासमेंट वाला पार्ट है जो वो चौदह रुपये is not important, important is harassment to the public. तो वो हरासमेंट रुकनी चाहिए, इसलिए आप फ्री कर दो। चाहे आप इवन अगर कारपोरेशन भी पाँच सात करोड़ रुपए खर्चती है पार्किंग मेंटेन करने, कोई बड़ी बात नहीं, उसको फ्री कर दें। It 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 will be good gesture rather. आप एक वेलफेयर गवर्नमेंट हो, वेलफेयर के लिए अगर आपने एक फ्री, आप पार्कों में आप फ्री एंट्री देते हो ना, कल आप कह दो पार्कों में हम तो पैसे लेंगे, तो एक फ्री एंट्री दे दो कि, और ये तो जगह तो पब्लिक ही है ना, ये कोई आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी थोड़ा है।
गर्ग साहब, फिर एक चीज़ और देखना चाहेंगे, Chandigarh स्मार्ट सिटी के नाम पर जाना जाता है, स्मार्ट पार्किंग के नाम पर काफ़ी समय से जो है वो कंस्ट्रक्शन चल रही है, पर आप Free Parking की बात कर रहे हैं।
नहीं, या तो वही मैं कह रहा हूँ, नहीं वही तो मैं कह रहा हूँ, या तो स्मार्ट पार्किंग इतना वैलेट पार्किंग की तरह करो, इतना हाई स्टैंडर्ड कर दो। स्मार्ट का तो मतलब ये, मैं अब होटल में जाता हूँ, होटल में क्या है, मेरी गाड़ी जाती है, वो सलूट भी मारता है साथ में, चाबी भी ले लेते हैं। या तो इतनी अच्छी पार्किंग कर दो, मैं दस के बजाय बीस रुपये भी दे दूंगा, लेकिन वो तो आपने करना नहीं, बल्कि it should be complementary. मैं तो ये कहता हूँ, जैसे होटल में पैसे तो नहीं लेते ना आपसे, एक कम्प्लीमेंट्री होते हैं, क्योंकि आपको हम रोड टैक्स दे रहे हैं, आपको इनकम टैक्स दे रहे हैं, जीएसटी दे रहे हैं, हर एक चीज़ दे रहे हैं, तो गवर्नमेंट की तरफ से ये तो कम्प्लीमेंट्री सर्विस होनी चाहिए कि जी आप, आप जी आपका हम वैलेट पार्किंग भी देते हैं और आपको Free Parking भी देते हैं, और कितना अच्छी गुडविल होगी। आप मेरे को ये बताइए, एमसी के लिए कितनी अच्छी एक गुडविल जेस्चर हो जाएगा कि मैं मेरी गाड़ी मैं लगाता हूँ और उस वैलेट पार्किंग की तरह स्टैंडर्ड देते हैं और साथ में पैसा भी नहीं लेते, मगर it will be five star treatment by the MC. और हम तो एमसी को दुआएं देंगे, हम तो कमिश्नर मैडम को और एडवाइज़र सबको कि अगर आप ऐसा काम कर दें तो।
बिल्कुल, पार्किंग की बात तो हो गई, एक चीज़ और जानना चाहेंगे कि आपने विरोध किया है जो कि किचन का जो कचरा है हम मांगे तो वो जी।
हाँ, इस इस पे तो देखिए, इस पे I am very very clear.
आप एक चीज़ बताइए, आपके घर का कचरा मेरे घर के आगे क्यों आए? हमारे घरों का कचरा बेचारे वो गरीब अठतीस सेक्टर वालों के घर के आगे क्यों जाए? आप अपने सेक्टर का कचरा अपने सेक्टर में प्रोसेस कीजिए, ठीक है ना। तो मेरा ये मानना है और कहना है कि आप हर सेक्टर को देखो, एक दो तरह के वेस्टेज होते हैं, तो एक होती है वेट वेस्ट, किचन वेस्ट, एक होती है ड्राई वेस्ट। ड्राई वेस्ट का ठीक है, कोई सोल्यूशन नहीं, वो आप इकट्ठी करिए, गाड़ियाँ लगाइए, हफ्ते में एक बार ले जाइए। लेकिन किचन वेस्ट मेरे घर में एक या डेढ़ किलो किचन वेस्ट दिन में बनती है, ठीक है ना। पूरे मेरे सेक्टर में दो ढाई तीन टन बनती होगी, तो एक सेक्टर वाले दो ढाई तीन टन तो कर नहीं सकते, तो अब वो डड्डू माजरा वाले तीन सौ टन क्यों बर्दाश्त करें? मेरे को एक सिंपल लॉजिक, मैं हमारे सारे Chandigarh का गंद जो है वो उनके घर के आगे क्यों फेंकते हो? आप अपने घरों के आगे रखो ना। और उसमें बड़ा सिंपल सा है, एक सौ किलो का या पचास किलो का ड्रम घर में रख लो प्लास्टिक का, मैं बना बना पाँच सौ रुपये का मिल जाता है, उसके नीचे वो कंपोस्ट का सिस्टम होता है, और उसमें मेरे घर पे लगा हुआ है सौ सौ सवा सौ किलो का वो ड्रम है, और वो पूरा साल नहीं खत्म होता। उसमें हम किचन वेस्ट डालते हैं, वो अपने कंप्रेस होती जाती है और कंपोस्ट बन जाता है, और उसका जो लिक्विड बनता है उससे आप फर्श भी धो लेते हो और बायो फर्टिलाइजर का काम भी करता है। और उसका खर्चा हज़ार रुपये का आप ड्रम रखो अपने घर में। तो खासकर देखो आप सोलर के लिए आपने कंपलसरी किया हुआ है, सोलर लगाने के लिए रेन हार्वेस्टिंग कंपलसरी की हुआ है, तो आप कंपोस्टिंग के लिए भी कंपलसरी कर तो क्या हज़ार रुपये खर्चे में कितनी बड़ी बात है। घर पे बनाए ना कंपोस्ट, और कनाल की गुट्ठे और दस मरले की गुट्ठे वाले को तो वैसे ही कंपलसरी करना कि आप नहीं लो। और उससे उससे फ़ायदा क्या होगा, अभी देखो आ, मार्केट में ये इंडस्ट्री में सब प्रोटेस्ट कर रहे हैं जो गार्बेज चार्जेज लगाए प्रॉपर्टी टैक्स है। अब मैं कहता हूँ मेरे से गार्बेज चार्जेज मत लो और मेरे से गार्बेज नहीं मैं दूंगा, मैं अपने आप अपने घर में प्रोसेस करूँगा। That that can be incentive to me. तो ऐसा कुछ कर दीजिए ना।
शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ आम आदमी पार्टी Chandigarh से Pram Garg, जिन्होंने काफ़ी वो चीज़ें बताई हैं जो एक अलग सोच रखती हैं।
हाँ, इसमें ए, एक मिनट और, इसमें मेरी ये रिक्वेस्ट है, आप ये थोड़ा अवेयर कीजिए कि हर सेक्टर में एक सिंपल मिनी जो है प्लांट लग सकता है, बीस तीस चालीस लाख रुपए का आ जाता है ये जो कंपोस्ट प्लांट होता है, तो वो हर सेक्टर में लगा दिए।
जी
ग्रीन बेल्ट हैं, पार्क हैं बथेरे, म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की तरफ से।
किसकी तरफ से लगाया जाए?
म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन वहाँ पे पचास करोड़ का सौ करोड़ का अगर प्लांट लगा रही है, उसकी जगह बीस बीस लाख के सौ प्लांट Chandigarh में लगा दें। जैसे आप बत्तीस सेक्टर हॉस्पिटल में देखें, वहाँ लगा हुआ है ऑलरेडी, बड़ा कामयाब है। ग्यारह सेक्टर कॉलेज में भी लगा हुआ है। तो ऐसे मिनी प्लांट लगा दिए जो एक टन रोज़ की प्रोसेसिंग करते हो, दो टन की प्रोसेसिंग करते हो, तो वो ताकि उसका स्मेल जो है लोगों को, लोकल लोग भी तो थोड़ा सा पता लगे ना कि हम कितना कचरा प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उस वहीं पे लग जाए हर एक ग्रीन बेल्ट में या पार्कों में या कहीं भी जहाँ भी जगह बथेरी पड़े हर एक सेक्टर में कहीं पे एक कोने में लगा दें और वहाँ पे वो प्लांट जो प्रोसेस होना चाहिए, ताकि एक तो कैरेज बच जाएगी उसकी। देखो यहाँ से सारे Chandigarh से आप अठत्तीस तक लेके तो कितने पोल्यूशन होती है, गाड़ियों की तो पोल्यूशन होती है ना, तो आप हर एक सेक्टर में वहीं पे आप इसको ख़त्म कीजिए।
जी।
तो ये थे हमारे साथ Chandigarh से आम आदमी पार्टी के सीनियर नेता Pram Garg, जिन्होंने बातचीत की और अवेयर किया है अलग अलग चीज़ों को लेकर के। इनके पास बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो कि थोड़ी हटके हैं, आइडियाज़ हैं जो कि ये चाहते हैं कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जो है वो अपनाए। और इनका साफ तौर पर कहना है कि अगर आम आदमी पार्टी आती है तो जाहिर तौर पर ये जो सारे आइडियाज़ हैं वो रखे जाएंगे, चाहे फिर वो Free Parking को लेकर के हो, जो कि इनका कहना है कि हक है ये Chandigarh का और उनको मिलनी चाहिए। और उसके अलावा अगर वेस्ट है आपके घर का तो उसके घर के बाहर ही उसको डिस्पोज ऑफ करने का सिस्टम जो है लगाया जाए। वीडियो जर्नलिस्ट सूरज के साथ Khabrain Abhi Tak के लिए Chandigarh से हरसिमरत।